हेलो मैं जस्बीर अपने नीटिंग चैनल पे आप सा बेहनों का स्वागत करती हूं आज हम शोल्डर की नई कटिंग सीखेंगे यह रेगलेंड कटिंग है इसमें हमने जे वाली कटिंग की है जे वाला डिजाइन दिया है हमने दोनों साइड ऐसा ही हम बाज्जू पे देंग इस बाज्जू पे देंगे और बैक साइड में तो फिर गोल गलाब बन जाता है इसके बाद और इस कटिंग को जैसे हमने नीचे का स्वेटर बना लिया है उसके बाद जाब हम कटिंग करते हैं अगर हम बड़ों की कटिंग करेंगे बड़ों के लिए बड़ी एज के तो बनाने के लिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं तो यह हमारा पोर्शन बन के तयार है छलिए इस पेज पें सीखते हैं हम ने और फिर त्यार कर लिया है और इस प अग्या देखिये हम ने दो इधर से कम कर लिए हैं एक कटिंग के लिए दो इधर से क्यो PK हM k remarks colored हें और किया करने हम अगर सीधा ही चाहिए फृन को एगे आङे और तीन ईलटे बरेंगे एक लगए दो पूलाएंगे आधिये अब हमों 2-ब करने तो हम क्या करें फंदे को बलटाइंगे और दो घर को कर दिया बाकी के फंदे हम पूरी स्लाई सीद्धी ही बनाएंगे ऐसे सीद्धी बनाते हुए last में कम करेंगे जह देखिए last में जब 6 फंदे रह जाएं तो फिर हम क्या करेंगे पहले दो का एक करेंगे ऐसे simple दो का एकिया thread डाग़े करेंगे और 4 फंदे उल्टे बुनेंगे एक, दो 3 और 4 फंदे उल्टे बुनेंगे अब इदर वाड़ा फंदा हमने उल्टा बुना है जब हम wrong side में जाएंगे तो हम इस फंदे को सीधा उतारेंगे ऐसे सीधा उतार लिया फिर हम thread डागे करेंगे और पूरी sly हम उल्टी बनेंगे ऐसे अगर हम बनेंगे तो हमारी side में जे chain बनेंगे जो के हम sly में हमारी finishing के काम आएगी तो पूरी sly उल्टी बनानी है ये देखिए friend हमने पूरी sly उल्टी बनाई है हमारा design भी start हो गया है और cutting भी शुरू होगी है अब हमने फिर सीधा फंदा उतारना है क्योंकि उदर से उल्टा था सीधा उतार के thread डागे किया और तीन फंदे बनें एक, दो और तीन फिर thread इदर करेंगे अब दो का एक करेंगे तो हम फंदे को पल्टाएंगे पल्टाने के बाद ही हम दो का एक करेंगे ऐसे हैं करके फिर हम सीधी स्लाई बुनते हुए जाएंगे जे देखिए सीधी स्लाई में last में हमारे 6 फंदे है 4 फंदे हमने उल्टे बुनने है दो फंदे जो सीधे दिख रहे हैं दो का एक करना है दो का एक किया और चार फंदे उल्टे बुने एक, दो, तीन, और चार अब इदर उल्टा फंदा है जब रॉंग साइड में जाएंगे तो इस फंदे को हम सीधा उतार लेंगे और फिर हम पूरी सलाई ही उल्टी ही बुनेगे पूरी सलाई जे देखिए फ्रेंड अब हमने हर सीधी सलाई ऐसे कटिंग करते जाना है तीन, चार हमने उल्टे रखने हैं, दो फंदे की कटिंग करनी है, कटाई ही डालनी है और दो की दर, जैसे हमने बताया है ऐसे ही हम कटिंग करते हुए पूरे जहां तक बुनेगे फिर आपको दिखाते हैं जे देखिए फ्रेंड, हमने इसकी भी कटिंग कर ली है और इसकी भी कटिंग होगी है अब हम इन फंदों को सेफटी पिन में डाल लेते हैं क्योंकि हमने जब गले के लिए फंदे शोड़ते हैं तो हम वो फंदे छोड़ रहे हैं जे देखिए ऐसी एक कटिंग आई है अब इसको हम दोनों को बताएंगे अगर हम इसको बाजू भी गिने कि ए बाजू है तो जे इसकी कटिंग है और इसके साथ हम इसकी सलाई करेंगे तो ऐसे आई जे बाजू दिखेगी और जे आगे का बाज तो हम इस कटिंग की सलाई करते हैं जे देखिए हमने सुई में थ्रेड डाल लिया है अब हम जो जे दो पीस हैं इनकी पहले सलाई करेंगे जो हमने दो फंदे एक साथ कम किये थे पहले हम उनकी सलाई करेंगे ऐसे ऐसे सलाई करेंगे इसकी सलाई दो तरह से होती है जो आपको तरीका अच्छा लगे आप वो सलाई वैसे ही सिल सकते हैं तो हमने पहले सिंपल वाली सलाई करनी है क्योंकि जे उल्टे उल्टे फंदे नजर आ रहे हैं तो हम पहले simple वाली सलाई ही करेंगे तो simple वाली सलाई करने के लिए हम क्या करेंगे हम जो उल्टा फंदा दिखता है chain नहीं पकड़ेंगे chain के साथ जो उल्टा फंदा दिखता है इसको लेंगे फिर हम इदर वाला उल्टा फंदा लेंगे जे वाला इसको से लेंगे फिर हम आगे जो उल्टा फंदा दिखता है जे जे देखिए जे चेन नहीं लेंगे जे उल्टा फंदा लेंगे तो हम इस से सलाई करेंगे तो उल्टे फंदे आपस में जुड़ जाएंगे जे वाला, ऐसे बारी-बारी से हर उल्टे पीस को हम लेंगे जे, इससे हम आपको सलाई करके बताते हैं कि कैसे दिखता है उसके बाद हम दूसरी एक और त्रिक्के की सलाई भी आपको बता देंगे तो हम इसकी पहले सलाई करते हैं, जे देखिए जब हम यह उल्टे पीस पकड़ेंगे जो दिखते हैं और उल्टा पीस उल्टी साइड में जो उल्टी उल्टी लाइने है उसके साथ हम जोड़ेंगे यह देखिए हम आपको दिखाते हैं यह ऐसी सलाई आएगी हमें एक बार पूरा सिलके आपको दखा देते है जो ए उल्टा पीस है जे उठाना है जे जे चेन नहीं उठानी है सिर्फ उल्टा पीस उठाना है इधर से भी उल्टा इधर से भी उल्टा जब हम उल्टी उल्टी लाईने जोडनी हो तो ऐसी इस लाई हम करते हैं इदर से भी उल्टा और दूसरी तरफ से भी उल्टा तो हमारी इसलाई कुछ ऐसी आती है यह देखिए ऐसी इसलाई आएगी तो हमारा जब शोल्डर दिखेगा और फ्रंट का तो ऐसा दिखेगा ऐसी कटिंग आएगी अच्छी लग रही है ऐसी जे सलाई एक तरीके की है अब हम दूसरी सलाई बताते हैं कि वो कैसे सिलनी है जे तो आपकी लाइन से लाइन जुड़ जाएगी लाइन से लाइन वो कटिंग वो जो सलाई है सुई से वो हम आपको बताते हैं वो दूसरा तरिका है जो दूसरा मेथड है फ्रेंड्स हो हम उल्टी साइड से सिलेंगे क्योंकि हमने सीधी साइड से आपको दिखा दिया है अब हम इन दोनों पीसों को उल्टा कर लेंगे ऐसे हमने दोनों पीस उल्टे कर लिये हैं अब हम स्टिच स्लाई करेंगे कैसे करेंगे वो हम आपको बता देते हैं जे हम जो दोनों पीस है इनको जहां हम दो दो कम किये थे इन दोनों को लेंगे ऐसे फिर इन दोनों को लेंगे ऐसे तो दो बार हमने एक बार उदर से कम किया एक बार उदर से आगे हम क्या करेंगे आगे जो हमें जे चेन दिख रही है हम आपको सलाई से बताते हैं जे जो चेन दिख रही है वैसे सिद्धी चेन जे है जे है और हम क्या करेंगे इदर वाली उपर वाली चेन ही एक एक पीस लेकर सलाई करेंगे ऐसे ही हम इदर से इसी से ही हम सलाई करेंगे तो हम क्या करेंगे इतना सिलने के बाद हम इसको उपर वाले पीस को और इपर वाले जे हमारे ऐसे आएंगे तो हम इसी दोनों को सिलते जाएंगे एक इदर का ले लेंगे उपर वाला पीस और एक इदर का तो हम ऐसे इसकी सलाई करते हुए जाएं बहुत असान है शैद आपने पहले सिला भी हो ऐसे फिर इदर वाला पीस इदर वाला ऐसे तो ऐसे आपने सिलते हुए जाना है इदर वाला इदर वाला एक-एक पीस लेना है ऐसे और आप इसको ऐसे फोल्ड भी कर सकते हैं अगर fold करेंगे तो भी आपको first वाला एक एक पीस नजर आएगा A, J, ऐसे, बहुत असान है thread दिदर ही रखेंगे, ऐसे, फिर आग्ये वाले, इसमें से हमने ले लिया है हाँ, अब आग्ये वाला पीस और आग्ये वाले, उपर वाले बस ऐसे ही हमने एक पूरे पीस लेते हुए, बाहर वाले क्योंकि ये wrong side है, तो हम wrong side से sli कर रहे हैं तो जे right side से ऐसे दिखेंगी, हम आपको बताते हैं जे देखी, right side से जे sli जो हमने की है, वो ऐसे दिखेंगी तो आप दो तरीके से सिल सकते हैं आप उल्टे उल्टे राइट साइड से जो हमने बताया है उल्टे पीस लेके सिल सकते हैं और सिद्धी साइड से जब उल्टी साइड से सिलेंगे ऐसे एक एक पीस लेके चेन का लास्ट वाला तो ऐसे सलाई आएगी तो आप भी ऐसे ही सलाई करके अपने प्रजेक्ट को बना सकते हैं क्योंकि जे बन कर बहुत सुन्दर लगता है तो ऐसे ही आप अपने शोल्डर की कटिंग कीजिए और ऐसी ही फिंशिंग दे कर सलाई कीजिए तो आपको अच्छा लगा हो तो हमें सब्सक्राइब जरूर करें लाइक करें शेयर करें और कमेंट्स तो आप जरूर करें अगर आप कमेंट्स करेंगे हमें अच्छा लगेगा तो हम आपके लिए और नए नए डिजाइन और नए नए मैथड लेकर आएंगे जो कि आप असानी से बना सकते हैं Thank you, thank you very much